स्वागत है दोस्तों आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल PROVEKAR पर। तो दोस्तों यहाँ पर हम लोग बात करेंगे चतुर्थ सेमेस्टर 2023 जो षष्ठम प्रश्न पत्र है हिंदी का, इसके आंसर्स की बात करेंगे कि किसने क्या आंसर किया है, इसको हम लोग जानने की कोशिश करेंगे। ठीक है, सभी लोग अपना अपना चेक कर लीजिएगा। सबसे पहला प्रश्न था, यारा लाभा व्यंजन होते हैं किस प्रकार के होते हैं? देखो यारा लाभा जो आपके व्यंजन होते हैं अंतस्थ व्यंजन के अंतर्गत आते हैं, है ना, क्योंकि संयुक्त व्यंजन में छत्रग्रह और श्री वाला सरा आता है, उसमें आपके तीनों साह आते हैं, स्पर्श में का से लेकर और माँ तक आपके पच्चीस वर्ण आते हैं। ठीक है, तो यारा लाभा आपके अंतस्थ हो गए। शुद्ध वर्तनी जो आपकी यहाँ पर है उपर्युक्त आपका सही होगा। ठीक है, जो बी ऑप्शन में दिया गया है। साकेत महाकाव्य के अगर लेखक की हम लोग बात करेंगे तो साकेत महाकाव्य के जो लेखक हैं वो मैथिली शरण गुप्त जी हैं, जिन्होंने सी आंसर किया मैथिली शरण गुप्त, उनका सही है। पंडित सोहनलाल द्विवेदी की रचना नहीं है, यहाँ पर आपसे ये कहा गया है चार नंबर में। तो देखो पंडित सोहनलाल द्विवेदी की ना तो पल्लव है, पल्लव जो रचना है सुमित्रा नंदन पंत की है, और ना तो झरना है, झरना जयशंकर प्रसाद जी की है। तो ये दोनों रचनाएं नहीं है, तो इसका नंबर जो है हम ये कहेंगे कि सभी को मिलेगा, क्योंकि ये क्वेश्चन ही गलत है ना, तो हर किसी को इसका नंबर मिलेगा। वाक्य का गुण नहीं है, देखो वाक्य के गुण में सार्थकता ये होता है, वाक्य का गुण जो है वो उद्देश्य भी होता है, वाक्य की योग्यता भी होती है, पर क्रमबद्धता जो आप लोगों ने लगाया, जिसने भी लगाया उसका सही है। क्रमबद्धता की जगह अगर पदक्रम लिखा होता तो गुण होता है। पदक्रम आप लोगों ने क्रमबद्धता जिन्होंने नहीं लगाया, जिसने ये सोचा होगा कि क्रमबद्धता हो, वाक्य का गुण होता है, उन लोगों का उन्होंने ये सोच लिया होगा कि वाक्य को क्रम से लिखना है ना। पद क्रम से लिखने का मतलब होता है पदक्रम, पदक्रम का मतलब होता है वाक्य को क्रम से लिखना क्रमबद्ध तरीके से। पर आपने इसको ये चीज़ समझ लिया होगा तो इसलिए गलत कर दिया होगा जिसने इसको नहीं लगाया होगा। ठीक है, पर आंसर सही क्या रहेगा, क्रमबद्धता सही रहेगा। शुद्ध उच्चारण के प्रमुख तत्व क्या क्या हो सकते हैं? शुद्ध उच्चारण के प्रमुख तत्व की बात करें, जैसे उच्चारण को सही उच्चारित करें, इसके लिए हमारा स्वर जो सही होना चाहिए, हमारे जो बोलने की शैली होती है वो हमारी सही होनी चाहिए, बोलने में एक लय होनी चाहिए, मतलब कई प्रकार से जो हमारे गले की पिच होती है वो सही होनी चाहिए, जिससे सामने वाले को हमारे द्वारा बोली गई बात स्पष्ट रूप से सुनाई दे, शुद्ध उच्चारण हो सके। तो ये सारी चीज़ें। पठन वाचन के प्रकार कितने होते हैं? दो प्रकार होते हैं, एक सस्वर वाचन होता है, एक मौन वाचन होता है। ठीक है, समाचार पत्रों में विभिन्न स्तंभ कौन-कौन से होते हैं? तो समाचार पत्रों के स्तंभों की बात की गई है, है ना। ये जो क्वेश्चन है ये आउट ऑफ सिलेबस है, जैसा कि आप लोग जानते होंगे, ये आपके उसमें नहीं दिया गया है।
अगर हम लोग महादेवी वर्मा की प्रमुख रचना की बात करें तो महादेवी वर्मा की प्रमुख रचनाएं जो हैं निहार है, नीरजा है, रसिम है। आप लोगों ने अगर ये रचनाएं लिखी होंगी तो सही हुआ होगा। बीजक काव्य संग्रह के कितने भाग हैं भाई? आप सभी ने पढ़ा होगा बीजक जो काव्य संग्रह है जिसमें आपने साखी शब्द रामायणी, कबीरदास जी को आप सभी लोग जानते ही होंगे। हित मनोहरी चा बचम दुर्लभा, सूक्त का स्पष्ट अर्थ, जिन्होंने ये लिखा होगा कि जो वचन हितकारी हैं और कानों को सुनने में प्रिय भी लगे, ठीक है, तो ये जिसमें दोनों गुण होते हैं उसको हम बोलते हैं हितम मनोहरी चा बचम दुर्लभा, ठीक है। तो आप सभी लोग ये जानते ही होंगे। आगे आपके लघुत्तरीय प्रश्न है भाई, जीवनी और आत्मकथा का मतलब आप लोग समझते ही होंगे। जीवनी क्या होता है? किसी भी दूसरे व्यक्ति की जीवनी। आत्मकथा क्या होती है? खुद की आत्मकथा, ठीक है। तो ये जीवनी और आत्मकथा, आप जैसे खुद की आत्मकथा में क्या हो सकता है, जीवनी कैसी हो सकती है, तो इस बारे में आप लोगों ने लिखा होगा। छात्रों के लिए समाचार पत्र पठन क्यों आवश्यक है? भाई समाचार पत्र से, समाचार पत्र से बच्चों में जो भाव आते हैं, भाव उत्पन्न होते हैं, समाचार पत्रों से हमको क्या जानकारी मिल सकती है बच्चों को, समाचार पत्र हमारे लिए किस प्रकार से उपयोगी हो सकते हैं, सारी जानकारी आपको लिखनी थी। भाई समाचार पत्र से क्या होता है, हमको अपने देश विदेश की जानकारी मिल जाती है बच्चों को, पर्यावरण के बारे में भी जानकारियाँ मिल जाती हैं, कई प्रकार की वैज्ञानिक, मनोवैज्ञानिक, कई प्रकार की पाठ्य पुस्तक से जुड़ी हुई ये सारी जानकारियाँ जो हैं आपको मिल जाती हैं, ठीक है। नाटक तथा संवाद की अगर हम लोग बात करें तो तो भाई ये इस प्रकार से नाटक एवं संवाद हो गया आपका। मुंशी प्रेम प्रेमचंद का संक्षिप्त जीवन परिचय लिखना था, ठीक है। और एक कंठस्थ नीति श्लोक आपको लिखना था, कुछ भी लिख सकते थे, है ना। हिंदी में कारक कितने होते हैं आपको ये लिखना था, कर्ता ने कर्म को कर्ण से संप्रदान के लिए उपादान से अलग होना है ना, ये वाले कारक तो आप इनको लिख सकते थे। आप सभी लोग, पेपर इतना ज़्यादा कठिन नहीं था जितना आपको लगा हो। अब देखो हम आपको बता दें, कल से हम सीटेट की क्लास स्टार्ट करेंगे और हैंड रिटन नोट्स और जो भी नोट्स होंगे आपके पीडीएफ नोट्स, वो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ऐप लिंक दिया है, एक teligram link दिया है। जिसको सीटेट की फ्री में नोट्स चाहिए, फ्री में सात आठ दिन तक धुआंधार तैयारी करनी है, कल से क्लासेस होंगी, वो लोग हमारे इस टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करें और ऐप को इंस्टॉल करके रजिस्टर कर लें, ठीक है। अब हम चलते हैं, सभी को जय हिंद, वंदे मातरम।